हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है studyfoundation यूट्यूब चैनल पे। TET cum recruitment test exam के लिए आज के Pedagogy क्लास के अंदर हम लोग lesson plan, essentials of good unit plan इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये क्लास नंबर 11 है। इससे पहले का जितना भी क्लास हो चुका है वो सभी क्लास का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। ये क्लास आप सभी को ये सभी एग्जाम में हेल्प करेगा। Assam TET, PTC Kokrajhar TET, Dima Hasao TET cum recruitment test सभी एग्जाम में हेल्प करेगा। आप सभी के सामने यहाँ पे Pedagogy का कंप्लीट Pedagogy का लिस्ट है, कौन सा दिन में कौन सा क्लास होगा, इसका स्क्रीनशॉट करके रख लेना है। आइए आज का टॉपिक पे चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हम लोग का टॉपिक है लेसन प्लान। तो सबसे पहले लेसन प्लान कहता किसको है वो जानते हैं। लेसन प्लान एक प्लान ऑफ एक्शन है जो कि टीचर प्रिपेयर करता है क्लास का कमेंसमेंट से पहले, जिसके अंदर, आ, आ, टीचर जो है आउटलाइन करता है कौन सा एक्टिविटी यूज़ करेगा, किस प्रकार टीच करेगा, कौन सा मेथड या कौन सा अपरेटस यूज़ करेगा एक स्टिपुलेटेड पीरियड ऑफ टाइम के अंदर। लेसन प्लानिंग जो है एक डिटेल डिस्क्रिप्शन है एक किसी भी यूनिट के बारे में, जिसके अंदर टीचर जो है एक डेफिनेट ड्यूरेशन के अंदर, आ, जो है उस यूनिट को कंप्लीट करने का कोशिश करता है। ठीक है, आ, लेसन प्लान जो है, आ, आ, टीचर का एक्सपर्ट स्किल के ऊपर डिपेंड करता है, इंटेलिजेंस एबिलिटी या पर्सनैलिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है। ये लेसन प्लान जो है स्कूल टू स्कूल या कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है। लेसन प्लान एक Foundation है जितना भी गुड टीचिंग है उसके लिए। लेसन प्लान के अंदर जो है डिटेल गाइड होता है किस प्रकार टीचिंग किया जाए उसके लिए। ठीक है, according to Malaysi lesson plan क्या है? Lesson plan is a framework and road map which each teacher will create using a individual style. N L Bossing के हिसाब से लेसन प्लान क्या है? Lesson plan is a title given to a statement of the achievement to be realise and a specific meaning by which these are to be attained as a result of activities engaged during the period. Types of lesson plan जो है आइए जानते हैं। इसके बाद, अ, तीन प्रकार का जो है हम लोग डिस्कस किए, उसके बेसिस पे लेसन प्लान का तीन टाइप है: knowledge lesson plan, skill lesson plan और एप्रिसिएशन लेसन प्लान। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे लेसन प्लान का क्या नीड है, क्या इंपॉर्टेंस है। तो आइए जानते हैं। Lesson plan help the teacher in the following way. Lesson plan जो है टीचर को इस फॉलोइंग वे के अंदर हेल्प करता है। सबसे पहले क्या करता है, it makes teaching systematic and well organise. सबसे पहले लेसन प्लान जो है टीचिंग को सिस्टमेटिक और वेल ऑर्गेनाइज बनाता है। It help teacher in identifying adequate content and it proper sequencing for, for teaching lesson. ये टीचर को एडुकेट कंटेंट आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है और किस प्रकार प्रॉपर सीक्वेंस के अंदर टीचिंग किया जाए लेसन को, उसमें भी लेसन प्लान हेल्प करता है। It help teacher to learn to foresee and tackle difficulty, learning difficulty of children. Lesson plan जो है किस प्रकार टीचर जो है लर्निंग डिफिकल्टी जो बच्चों के अंदर होता है उसको हैंडल कर, अ, किया जाए, उसके अंदर भी लेसन प्लान हेल्प करता है। It helps in developing insight about learning needs and ability of children.
लेसन प्लान जो है लर्निंग का नीड्स या बच्चों का जो एबिलिटी है उसको जानने में भी लेसन प्लान मदद करता है। It help teacher to develop the habit of undertaking immediate corrective measure. जो रिमीडियल मेजर होता है या इमीडिएट करेक्टिव मेजर होता है उसका हैबिट डेवलप करने में भी लेसन प्लान हेल्प करता है। It gives confidence to teacher during teaching. और लेसन प्लान जो है टीचर को कॉन्फिडेंस बना कर रखता है टीचिंग के अंदर, ठीक है, यानी टीचर को हमेशा कॉन्फिडेंस बना कर रखता है टीचिंग के अंदर। तो ये सब था लेसन प्लान का नीड्स एंड इंपॉर्टेंस। इसके बाद नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे लेसन प्लान का क्या क्या स्टेप फॉलो होता है। तो सबसे पहले हर्बर्टियन स्टेप क्या क्या है, preparation, presentation, comparison, generalisation, application और रिकैप्चुलेशन। गुवाहाटी यूनिवर्सिटी और डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी के अंदर जो है छः स्टेप फॉलो होता है। Identification of data, general objective, list of teaching aids, introduction, presentation और क्लोजर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे essential of a good lesson plan. Good lesson plan होने के लिए क्या क्या जो है एसेंशियल्स होना चाहिए। सबसे पहले वो रिटर्न होना चाहिए, उसके अंदर क्लियर एम होना चाहिए, प्रीवियस नॉलेज के साथ लिंक होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, यूनिट को जो है यूनिट का अलग अलग डिवीजन होना चाहिए, सुटेबल ऑर्गेनाइज सब्जेक्ट मैटर होना चाहिए, इलस्ट्रेटिव एड होना चाहिए, एड्स होना चाहिए, सो टेक्निक ऑफ टीचिंग जिसके अंदर टेक्निक ऑफ टीचिंग जो है वो भी शो होना चाहिए, provide for individual difference, individual difference को भी ध्यान में रखना होना चाहिए, इंक्लूड समरी लेसन प्लान के अंदर, अच्छा लेसन प्लान के अंदर समरी भी होना चाहिए, असाइनमेंट भी इंक्लूड होना चाहिए, सेल्फ इवोल्यूशन भी होना चाहिए। तो ये बारह जो है इंपॉर्टेंस है essentials of good lesson plan के लिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे features of good lesson plan. Good lesson plan का क्या क्या फीचर्स होना चाहिए वो आइए जानते हैं, ठीक।
सबसे पहला फीचर से through lesson planning the teacher will able to pinpoint for himself the objective of teaching that particular lesson. The objective should be such that they are attainable during a span of one period only in sequence with objective already attained by the learner. Lesson plan teacher को एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को अटेन करने में मदद करता है। किस प्रकार प्रॉपर सीक्वेंसिंग के अंदर किसी भी ऑब्जेक्टिव को एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर अटेन किया जा सके उसके अंदर लेसन प्लान मदद करता है और इसका सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर्स है। The teacher will discover whether the subject matter is adequate. Teacher जो है डिस्कवर कर पाएगा कि जो सब्जेक्ट मैटर है जो टीचिंग करने जाएगा एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर वो उसके लिए कंटेंट जो है वो एडुकेट है या नहीं, वो लेसन प्लान के माध्यम से डिस्कवर किया जा सकता है। He will identify in advance the activity to be carried out by the learner. Teacher जो है एडवांस में आइडेंटिफाई कर पाएगा कि कौन सा एक्टिविटी लर्नर के लिए सूटेबल होगा, उसके लिए वो जो है एडवांस में प्रिपरेशन कर पाएगा। He will able to anticipate the expected answer of the learner. Teacher जो है एंटिसिपेट कर पाएगा कि क्या एक्सपेक्टेड आंसर हो सकता है लर्नर का साइड से।
A good lesson plan should, uh, should present good linkage between the objective. एक अच्छा लेसन प्लान के अंदर लिंकेज होना चाहिए ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव के साथ, टीचर और स्टूडेंट का एक्टिविटी के साथ, वन हैंड एंड मेथड के साथ, टीचिंग एड्स और इवैल्यूएशन आइटम के साथ, ठीक है। The plan should neither be too short not too long, और प्लान जो है, अ, बहुत ज़्यादा लंबा या बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। It should focus on specific piece of content so as to attain the competency in hand. ये जो है फोकस होना चाहिए स्पेसिफिक पीस ऑफ कंटेंट के ऊपर, lesson plan specific piece of content के ऊपर फोकस होना चाहिए और वो जो कॉम्पिटेंसी को आसानी से अटेंड किया जाए इस पर भी फोकस होना चाहिए। The activity plan should be quite interesting to the young learner, और जो भी एक्टिविटी प्लान किया जाना चाहिए वो जो है इंटरेस्टिंग होना चाहिए यंग लर्नर के प्रति। It should focus on development of clear understanding among children instead of rote memorization, और लेसन प्लान जो है ये फोकस करना चाहिए कि बच्चों के अंदर क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो, रोट मेमोराइजेशन ना हो, ठीक है। तो ये सब था हम लोग डिस्कस किए features of good lesson plan. इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे limitation of lesson planning. Lesson planning का भी लिमिटेशन है। It makes teaching organise but rigid. ये टीचिंग को ऑर्गेनाइज तो बनाता है लेकिन बहुत रिजिड बना देता है, सबसे पहला इसका लिमिटेशन है। If followed strictly it leaves no room for innovation, innovations on the part of the teacher. यदि स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाए तो इसके अंदर इनोवेटिवनेस का जो है कोई, अ, रूम नहीं होता है, कोई जगह नहीं होता है टीचर का पार्ट से, ठीक है। Too much emphasize on it may make thing routinize. बहुत ज़्यादा लेसन प्लान पे जो है एम्फेसाइज दिया जाए तो एक रूटीन टाइप में बन जाएगा। It is good for beginner teacher. Experience teacher usually have little faith in the structure classroom behaviour. Lesson plan जो है बिगनर टीचर के लिए अच्छा होता है, एक्सपीरियंस टीचर के लिए अच्छा नहीं होता है, क्यों, ठीक है। It is difficult to anticipate all possible kind of classroom situation in advance. Lesson plan के माध्यम से ये, ये पॉसिबल नहीं होता है कि सभी ची-, अ, क्लासरूम सिचुएशन को एडवांस में, अ, जानकारी उसका लि-, लिया जा सके, and therefore lesson plan lack relevance, और इसीलिए लेसन प्लान का जो रिलेवेंस है वो कम हो जाता है। तो ये सब था लिमिटेशन लेसन प्लानिंग का। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे यूनिट प्लान के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग यूनिट प्लान के बारे में जानेंगे। A unit plan is detailed outline that teacher create to guide instruction over a specific period, usually focus on one topic or theme. एक यूनिट प्लान जो है डिटेल आउटलाइन है जो टीचर क्रिएट करता है, आ, गाइड करने के लिए स्पेसिफिक पीरियड के अंदर, यूजली फोकस करता है एक टॉपिक या थीम के ऊपर। It breaks down the goals. Unit plan जो है गोल को ब्रेक डाउन करता है, ऑब्जेक्टिव को ब्रेक डाउन करता है, एक्टिविटी को, रिसोर्स को या assessment for a particular unit of study को ब्रेक डाउन करता है, which can last for few days, जो कि फ्यू डेज लास्ट कर सकता है या सेवरल वीक भी लास्ट कर सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग डिस्कस किए लेसन प्लान और यूनिट प्लान के बारे में। इसके बाद इस टॉपिक के ऊपर हम लोग प्रीवियस एग्जाम में जो क्वेश्चन आया है 20 से 25 क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, the teacher's plan for teaching in the classroom is called. Teacher का जो प्लान होता है जो क्लासरूम में टीचिंग के लिए यूज़ करते हैं उस प्लान को क्या कहा जाता है, उसको लेसन प्लान कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा option number 2। Next question है, homework should be related to the lesson plan. Homework जो है लेसन प्लान के साथ रिलेटेड होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि इससे जो है
न्यू नॉलेज और प्रीवियस नॉलेज के साथ लिंकेज बन सकता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, lesson planning is the process of. Lesson planning जो है किस प्रकार का प्रोसेस को कहा जाता है? ए जो है unit planning, subject action planning या टीचर स्ट्रेटेजी प्लानिंग, तीनों को कहा जाता है। तीनों प्रोसेस के अंदर लेसन प्लान आता है, इसलिए राइट आंसर होगा option number four, all of the above. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not the first step in the development of lesson plan. Lesson plan का डेवलपमेंट में फर्स्ट स्टेप कौन सा नहीं होता है, यानी लेसन प्लान के अंदर स्टेप कौन सा नहीं होता है? इंट्रोडक्शन होता है, टेस्टिंग ऑफ प्रीवियस नॉलेज भी होता है, मोटिवेशन भी होता है, लेकिन इनिशिएशन जो है लेसन प्लान का जो है स्टेप के अंदर नहीं होता है, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the last step in lesson planning is. Lesson plan के अंदर लास्ट स्टेप क्या होता है? लास्ट स्टेप जो है होमवर्क होता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, a plan prepare by teacher to teach lesson. एक प्लान जो टीचर प्रिपेयर करता है लेसन को टीच करने के लिए, उस प्लान को क्या कहा जाता है? उसको लेसन प्लान कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, the important aim of lesson plan is. Lesson plan का एक इंपॉर्टेंट एम क्या है? टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को अच्छा करना। तो इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर टू में दिया है, to foster the teaching learning process. बाकी टू इवैल्यूएट प्यूपिल अचीवमेंट ये नहीं होता है लेसन प्लान का aim. Preparation of teaching content ये भी नहीं होता है। टू प्रिपेयर टीएलएम ये भी नहीं होता है। तो राइट आंसर होगा option number two. Next question है, हार्बर्टियन अप्रोच लेसन प्लानिंग के अंदर कौन कौन सा स्टेप फॉलो होता है? आप सभी के सामने यहाँ छः जो है स्टेप दिया गया है, इसको मैच करना है। सबसे पहले कौन सा होता है? सबसे पहले जो होता है वो होता है प्रिपरेशन, यानी फोर जो है सबसे पहले आएगा, फोर नंबर ऑप्शन जो दिया है सबसे पहले फोर आएगा। उसके बाद होता है प्रेजेंटेशन, यानी उसके बाद फाइव आएगा। फाइव के बाद जो है नेक्स्ट आता है एसोसिएशन, इसके बाद नेक्स्ट आता है जनरलाइजेशन, इसके बाद नेक्स्ट आता है एप्लीकेशन, और इसके बाद लास्ट स्टेप आता है रिकैप्चुलेशन, यानी सिक्स वाला, ठीक है। इस प्रकार का ऑप्शन कहाँ पे दिया है? इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर थ्री में दिया गया है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the main purpose of lesson plan. Lesson plan का मेन पर्पज क्या है? To outline daily teaching goals and activity, lesson plan का मेन उद्देश्य है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, a unit plan typically covers. Unit plan में क्या कवर होता है? मल्टीपल लेसन होता है सेम टॉपिक या थीम के ऊपर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a benefit of a lesson plan. Lesson plan का बेनिफिट क्या है? कि ये प्रोवाइड करता है road map of classroom instruction, यानी एक रोड मैप जो है क्लासरूम के अंदर किस प्रकार जो है पढ़ाया जाए उसका लिए रोड मैप तैयार करता है, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, lesson plan should ideally include which of the following element. Lesson plan के अंदर क्या क्या होना चाहिए? ऑब्जेक्टिव, मटेरियल, प्रोसीड्यूर, असेसमेंट सब होना चाहिए, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is true about a unit plan. Unit plan के बारे में कौन सा सही है as compare to lesson plan. Unit plan के अंदर large section of curriculum cover होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the learning objective in lesson plan should be. Lesson plan के अंदर लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? मेजरेबल और स्पेसिफिक होना चाहिए। राइट आंसर होगा option number B. Next question है, which of these is not typically found in unit plan. Unit plan के अंदर क्या नहीं होता है? Daily attendance record unit plan के अंदर नहीं होता है। बाकी सीक्वेंस ऑफ लेसन होता है, असेसमेंट मेथड भी होता है, रिसोर्स नीडेड भी होता है। ऑप्शन ए में जो दिया है डेली अटेंडेंस रिकॉर्ड ए नहीं होता है यूनिट प्लान के अंदर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the difference between lesson plan and unit plan is that. Lesson plan और यूनिट प्लान के बीच में क्या डिफरेंस होता है? लेसन प्लान के अंदर लेसन प्लान जो है सिंगल डे के लिए होता है, लेकिन यूनिट प्लान जो है मल्टीपल डे के लिए या वीक के लिए हो सकता है। इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। तो राइट आंसर होगा option number A. Next question है, which of the following best describe unit plan. Unit plan के बारे में बेस्ट यहाँ डिस्क्राइब कौन सा किया गया है? यूनिट प्लान एक प्लान होता है जो कि लेसन का एंटायर यूनिट या थीम जो है कवर करता है यूनिट प्लान के अंदर। इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। A plan that outline the lesson for entire unit और थीम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when developing a lesson plan which of the following is most important to consider. Lesson plan develop करते समय कौन सा बहुत ज़रूरी होता है? लर्निंग ऑब्जेक्टिव और आउटकम जो है अंदर इसका कंसिडर करना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, unit plan are design to. Unit plan जो है किस लिए डिजाइन कर किया जाता है? क्योंकि यूनिट प्लान जो है इसके अंदर बड़ा टॉपिक कवर होता है सीरीज ऑफ लेसन का। तो इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, cover broader topics of a series of lesson. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, unit plan generally include which of the following component. Unit plan के अंदर क्या क्या होता है? इसके अंदर लिस्ट ऑफ रिसोर्स होता है, सीक्वेंस ऑफ लेसन होता है, असेसमेंट मेथड होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a benefit of well structured lesson plan. Well structured lesson plan का बेनिफिट कौन सा नहीं है? ये लिमिट नहीं करता स्टूडेंट का अपॉर्चुनिटी टू आस्क क्वेश्चन। कभी भी लेसन प्लान का मेन उद्देश्य या इसका मेन ऑब्जेक्टिव बेनिफिट ये नहीं है कि क्वेश्चन आस्क करने से बच्चों को लिमिट करना। बाकी जो दिया है वो सही है, यहाँ गलत बताना था, गलत कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, unit plan primary aim to. Unit plan का प्राइमरी एम क्या होता है? कि ये कवर करे जो है ब्रॉडर टॉपिक या थीम मल्टीपल लेसन का जो है ए यूनिट प्लान का मेन एम एम होता है, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं देख लेते हैं। आउटलाइन इंडिविजुअल डेली एक्टिविटी ये नहीं होता है। रिप्लेस लेसन प्लान एंटायरली ये भी नहीं होता है यूनिट प्लान का ऑब्जेक्टिव मेन उद्देश्य है। Serve only as a checklist of assignment ये भी जो है यूनिट प्लान का मेन एम नहीं होता है, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, unit plan are usually prepare by. Unit plan कौन प्रिपेयर करता है? यूनिट प्लान जो है टीचर ही प्रिपेयर करता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is typically not included in unit plan. Unit plan के अंदर इनमें से कौन सा नहीं होता है? यूनिट प्लान के अंदर डिटेल डेली लेसन ऑब्जेक्टिव नहीं होता है। बाकी ये outline of key topics cover ए होता है, sequence of lesson for specific time period ए भी होता है, असेसमेंट स्टडीज ए भी होता है, लेकिन डिटेल डेली लेसन ऑब्जेक्टिव नहीं होता है यूनिट प्लान के अंदर। तो राइट आंसर होगा option number A. Next question है, which of this statement best describe a unit plan scope. Unit plan का स्कोप के बारे में कौन सा स्टेटमेंट बेस्ट डिस्क्राइब कर रहा है? ऑप्शन बी बेस्ट डिस्क्राइब कर रहा है। क्या कर रहा है? It incorporate a range of lesson and activity centre on a common theme, यानी इसके अंदर जो है बहुत सारा लेसन हो सकता है, एक्टिविटी हो सकता है जो कि कॉमन थीम के ऊपर क्या होगा, सेंटर्ड होगा, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following best describe the scope of lesson plan. Lesson plan का स्कोप के बारे में कौन सा ऑप्शन बेस्ट डिस्क्राइब कर रहा है? Covers a single class session ये हो सकता है। Outline the entire curriculum of the year ये नहीं होता है लेसन प्लान के अंदर इसका scope. Focus on multiple lesson ये भी नहीं होता है। समराइज स्टूडेंट फाइनल ग्रेड ये भी नहीं होता है। राइट आंसर होगा option number A, cover a single class session, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is key difference between a unit plan and a lesson plan. Unit plan और लेसन प्लान के बीच में क्या डिफरेंस होता है? यूनिट प्लान के अंदर मल्टीपल लेसन जो है प्रिपेयर किया जा सकता है, लेकिन लेसन प्लान के अंदर एक क्लास के लिए जो है लेसन को प्रिपेयर किया जाता है, एक क्लास पीरियड के लिए लेसन प्लान, लेसन को प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी में दिया है। Unit plan encompass multiple lesson while lesson plan focus on one class period, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what often is a lesson plan typically prepare. Lesson plan जो है टिपिकली, uh, कब प्रिपेयर किया जाता है, कैसे प्रिपेयर किया जाता है? डेली या जो है ईच क्लास सेशन के लिए प्रिपेयर किया जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is typically found in unit plan but not lesson plan. Unit plan के अंदर टिपिकली कौन सा चीज़ मिलता है, लेसन प्लान के अंदर नहीं मिलता है। Summative assessment for the end of the unit जो है ये यूनिट प्लान के अंदर मिलता है, लेकिन लेसन प्लान के अंदर नहीं मिलता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये 29 क्वेश्चन हम लोग डिस्कस किए इस टॉपिक के ऊपर, यूनिट प्लान और लेसन प्लान के ऊपर। नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you.